Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए NTA NET commerce के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपके एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ जरूर बताएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है, management means forecasting, planning, organising, directing, controlling and coordinating. Who said this? यानी कि मैनेजमेंट के अंदर ये सारी प्रोसेस की जाती है, ये किसने कहा है? पीटर एफ ड्रकर ने, हेनरी फ्योल ने, पार्किंस ने, एफ डब्ल्यू टेलर ने। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें जो मैनेजमेंट के अंदर बताई गई हैं कि ये सारी चीज़ें होती हैं, ये कहा है फिर हेनरी फ्योल ने। हेनरी फ्योल ने मैनेजमेंट का मीनिंग बताया था, इसमें बताया था कि इसके अंदर forecasting, planning, organising, directing, controlling and coordination होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is not a part of management, यानी कि इसमें से कौन सा मैनेजमेंट का पार्ट नहीं है। ऑप्शंस हैं planning, staffing, budgeting and communication. बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, हमने शुरू से जब हम commerce में हम ये पढ़ते आ रहे हैं कि मैनेजमेंट के अंदर प्लानिंग पॉजिटिव कॉर्ब होते हैं, जैसे कि planning, organising, staffing, directing, budgeting, controlling and coordinating, जिसमें कम्युनिकेशन की बात नहीं की जाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा है डी, कम्युनिकेशन। नेक्स्ट है, management is an art of getting one done work by others, this statement belongs to, यानी कि जो मैनेजमेंट है ये काम करवाना है किसी अदर पर्सन से और ये बिलोंग करता है। यानी कि ये स्टेटमेंट दिया था कि मैनेजमेंट के अंदर हम किसी से काम करवाते हैं, ये किसने दिया था? स्टेनले वेंस ने, पीटर एफ ड्रकर ने, हेनरी फ्योल ने या हार्लोट कूट्स ने। तो फ्रेंड्स ये दिया था स्टेटमेंट कूट्स ने, जिसको कूट्स ओडोनेल भी बोला जाता है, इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, father of modern management is, यानी कि जो मॉडर्न मैनेजमेंट है उसके फादर कौन कहे जाते हैं? Henri Fayol, Coutts and O'Donnell, F W Taylor या स्टेनली वेंस। तो फ्रेंड्स जो मॉडर्न मैनेजमेंट के फादर हैं वो कहे जाते हैं हमारे हेनरी फ्योल, यानी कि इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन वन हेनरी फ्योल। जबकि फ्रेंड्स यहाँ पे एफ डब्ल्यू टेलर जो है ये कहे जाते हैं साइंटिफिक के, ठीक है, ये कहे जाते हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट के फादर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मैनेजमेंट is concern with, यानी कि जो मैनेजमेंट है वो किससे कंसर्न है? लेजिस्लेटिव फंक्शन से, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन से, एग्जीक्यूटिव फंक्शन से या ऑल ऑफ these से। तो फ्रेंड्स जो हमारा मैनेजमेंट है ये हमारा कंसर्न होता है एग्जीक्यूटिव से, यानी कि जो भी हम प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग करते हैं उसके अकॉर्डिंग हम वो सारी चीज़ें एग्जीक्यूट करेंगे, तो मैनेजमेंट हमारा पार्ट कहलाता है ये हमारे एग्जीक्यूशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम मूव करते हैं, डेमोक्रेटिक लीडर, डेमोक्रेटिक लीडर क्या है? फ्रेंड्स, डेमोक्रेटिक लीडर जैसे कि नाम से यहाँ पे समझ में आ रहा है कि जो लीडर जो होते हैं, जो, अ, सोसाइटी के लिए काम करते हैं, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए, वो डेमोक्रेटिक लीडर होते हैं। तो इसमें बताया है ऑप्शंस में can avoid the exercise of authority, यानी कि अथॉरिटी की एक्सरसाइज उसको अवॉइड कर सकते हैं। Can avoid the responsibility of what happens to its organisation, यानी कि वो रेस्पॉन्सिबिलिटी को अवॉइड कर सकते हैं जो भी उनके ऑर्गेनाइजेशन में हो रही है, या फिर must be tough enough to win fight, यानी कि ये अपनी फाइट को जीतने के लिए कोई भी टफ कुछ भी कर सकते हैं, या फिर must kick the employee when he down, और या फिर कोई एम्प्लॉय डाउन है या फिर अपने उतनी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा है तो उसको किक कर सकते हैं, यानी कि ऑफिस जॉब से निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड डेमोक्रेटिक लीडर अगर इन सारे ऑप्शंस की यहाँ बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा, अम, ए से can avoid the exercise of authority. Friends वो अथॉरिटी की एक्सरसाइज को अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे अथॉरिटी ना लेकर अगर आप वहाँ पे, अ, डेमोक्रेटिक लीडर में अगर हम ये बात करें कि, अ, सारी चीज़ें आप सोसाइटी के रेफरेंस में, अथॉरिटी में एक तरह से फ्रेंड्स वहाँ पे, अ, वो जो सिस्टम है उसमें ये आ जाता है कि आप अथॉरिटी अगर आपके पास होती है तो आप वही काम करते हो जो आप लोगों से करवाना है, जबकि एक लीडर को उस तरह से अपनी ड्यूटीज या अपने काम करवाने हैं कि सामने वाला भी खुश रहे। अथॉरिटी के अंदर लेकिन थोड़ी मोनोपॉलिसी आ जाती है कि हम लीडर हैं, हम जो कहेंगे वही करना होगा, तो इस तरह से वो इस एक्सरसाइज को हटा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following statement is true about Indian managers, यानी कि जो इंडियन मैनेजर्स हैं इस स्टेटमेंट में कौन सा उनके लिए सही है। Many Indian top management are relatively authoritarian in their relationship with lower management and, uh, clever. Uh, friends यहाँ पे क्लेवर की जगह आप यहाँ पे कर लीजिएगा लेबर, क्लेवर की जहाँ पे जगह यहाँ पे आप, uh, आ जाएगा लेबर, यानी कि ऐसे लोग अपने लोअर मैनेजमेंट और लेबर के लिए अथॉरिटेरियन रिलेशनशिप रखते हैं, या फिर prevalence of low degree of control, यानी लो डिग्री ऑफ कंट्रोल होता है। मैनेजमेंट है faith in capacity of workers for taking initiative, वो मैनेजमेंट में फेथ रखते हैं कि वो खुद से इनिशिएटिव लेंगे, या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स अगर यहाँ पे हम इंडियन मैनेजर्स की बात करें तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ए, क्योंकि इंडियन मैनेजर्स में ज़्यादातर इस तरह की चीज़ें देखी गई हैं कि वो उनके अंदर एक अथॉरिटेरियन, अ, एस्पेक्ट आ जाता है कि वो अपने जो लोअर मैनेजमेंट होता है या फिर लेबर होती है उन, उनसे वो सही से बात नहीं करते हैं या फिर उनको बहुत इंफीरियर फील कराते हैं, डायरेक्ट उनसे कोई बात नहीं करेंगे, तो ये इस तरह का उनके अंदर बिहेवियर आ जाता है। तो ये वाला, अ, जो ऑप्शन है हमारा ए वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the fundamental components of management does not include, यानी कि जो फंडामेंटल कंपोनेंट्स है मैनेजमेंट का उसमें क्या चीज़ इंक्लूड नहीं की जाती है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, मोटिवेशन या फिर बजटिंग। तो फ्रेंड्स अभी हमने बात की थी पोस्ट कॉर्प की, तो उसमें ये मोटिवेशन इंक्लूड नहीं किया जाता है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट है, मोटिवेशन को फंडामेंटल कंपोनेंट्स में इंक्लूड नहीं किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, according to Fayol functions of management are, यानी कि जो फेयोल के अकॉर्डिंग मैनेजमेंट के फंक्शंस क्या हैं? Planning and organising, direction and coordination, control या ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स फेयोल ने 14, अ, बताए हैं हमारे यहाँ पे फंक्शंस, तो यहाँ पर जो इसके फंक्शंस हैं वो हैं ऑल ऑफ द अबव। उसमें प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ये सारे फंक्शंस इसमें इंक्लूड होते हैं। नेक्स्ट है मैनेजमेंट इज, बहुत सिंपल है फ्रेंड्स, ये मैनेजमेंट क्या है? आर्ट है, साइंस है, प्रोफेशन है या ऑल ऑफ दीज है। तो फ्रेंड्स मैनेजमेंट की अगर हम बात करें कि मैनेजमेंट क्या है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैनेजमेंट जो है वो हमारा ऑल ऑफ दीज है, क्योंकि मैनेजमेंट के अंदर आर्ट की बात की जाती है, क्योंकि यहाँ पर हर पर्सन अपने अकॉर्डिंग, अपनी स्किल, अपनी एक्टिविटी के अकॉर्डिंग काम करता है। साइंस इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप देखा जाता है। प्रोफेशन इसीलिए है क्योंकि इसके अंदर सारी चीज़ें इस तरह से चेक की जाती हैं, अ, बिल्कुल प्रोफेशनल वे में, सिस्टमेटिक और बिल्कुल, अ, टेक्निकल वे में किया जाती हैं सारी चीज़ें, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन हमारा डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। Effective manager must be able, effective manager जो है वो योग्य होगा किस लिए? To assess the needs of the organisation, यानी ऑर्गेनाइजेशन की जो नीड्स है उसको असेस करने के लिए, या फिर to maintain personal relation with subordinates, जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनके साथ पर्सनल रिलेशन मेंटेन करने के लिए। थर्ड है टू वर्क ओवर टाइम, यानी कि जो ओवर टाइम है उसको करने के लिए, या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इफेक्टिव मैनेजर की। तो फ्रेंड्स इफेक्टिव मैनेजर के अंदर जो योग्यता होनी चाहिए वो है to assess the needs of the organisation, organisation को नीड्स, अ, जो नीड है उसको असेस करने की, कि ऑर्गेनाइजेशन में अब क्या चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन में क्या चेंजेस करने हैं, किस तरह का एनवायरनमेंट, किस तरह के यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने चाहिए, किस तरह की टेक्नोलॉजी यूज होनी चाहिए, ये सारी मैनेजमेंट जो इफेक्टिव मैनेजर है उसको पता होनी चाहिए। क्योंकि पर्सनल रिलेशन, अ, सबॉर्डिनेट करना ये इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। टू वर्क ओवर टाइम ये भी उससे डायरेक्टली कंसर्न नहीं करता। अगर वो इस चीज़ पे फोकस करेगा तो इसमें सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाएंगी। तो यहाँ पे ऑप्शन 1 हमारा जो है करेक्ट है। नेक्स्ट है management is persuasive in, uh, the sense that, यानी कि मैनेजमेंट इज परसुएसिव का मतलब यहाँ पे ये परसुएसिव का मतलब होता है, uh, डिफरेंट लेवल और डिपार्टमेंट, यानी कि जो मैनेजमेंट है सभी डिपार्टमेंट में होता है क्या, इट फुलफिल्स ऑल पर्पस, यानी कि ये जो, uh, सभी पर्पस को फुलफिल करेगा। It uses all resources effectively, ये यूज करेगा जो भी रिसोर्सेज होंगे इफेक्टिव वे में, या फिर it is relevant for all organisation, ये सभी ऑर्गेनाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन थर्ड, कि यहाँ पे मैनेजमेंट पर इस परसुएसिव का सेंस में मतलब यहाँ पे ये है कि सभी ऑर्गेनाइजेशन में या फिर हम कहें लेवल या डिपार्टमेंट में इंपॉर्टेंट होता है, रेलिवेंट होता है। क्योंकि हम ये सिर्फ ये नहीं कह सकते।
किसी कि किसी भी कंपनी के अंदर सिर्फ सेलिंग डिपार्टमेंट में मैनेजमेंट होना चाहिए, मैनेजर होना चाहिए, किसी और डिपार्टमेंट में जरूरत नहीं है। फाइनेंस मैनेजर भी होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट मैनेजर भी होता है, हमारा हमारा कैश मैनेजर भी अलग से होता है, हमारा प्रोडक्शन मैनेजर होता है, हमारा सेल्स मैनेजर होता है, हमारा डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजर होता है। हर तरह के मैनेजर होते हैं और हर डिपार्टमेंट में मैनेजर की जरूरत होती है, मैनेजमेंट की जरूरत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। All managerial functions are settled by managers with the tool of, यानी कि जो सभी मैनेजरियल फंक्शंस होते हैं वो सेटल किए जाते हैं मैनेजर के द्वारा किस टूल से? प्लानिंग से, डिसीजन मेकिंग से, इफेक्टिव कंट्रोल से या अथॉरिटी से। तो फ्रेंड्स सभी फंक्शंस अगर सेटल किए जाएंगे मैनेजर से तो सिर्फ वो एक ही पर्पस होगा, वो होगा डिसीजन मेकिंग। अगर प्रॉपर डिसीजन मेकिंग करेंगे तो एक मैनेजर सभी फंक्शंस को सेटल कर सकता है। क्योंकि फ्रेंड्स प्लानिंग करने से सिर्फ कोई भी फंक्शन हमारा सेटल नहीं होता, इफेक्टिव कंट्रोल करने से भी नहीं होगा। सिर्फ आप कंट्रोल कर रहे हो, आपने कोई प्लानिंग नहीं करी, आपने कोई डिसीजन मेकिंग नहीं ली, बस आप कंट्रोल करे जा रहे हो अपने लेबर पे, उससे कोई आपका काम, आपका पर्पस पूरा नहीं होगा। और सिर्फ अथॉरिटी, अथॉरिटी अभी भी हमने बात की थी कि थोड़ी मोनोपोली में आ जाती है, अथॉरिटी भी आप डायरेक्ट नहीं दे सकते, या, या तो आप वो सारी चीज़ें खुद भी करो, जैसे आपने प्लान, प्लानिंग अच्छे से करके दी है, आपने कंट्रोल अच्छे से कर रहे हो, डिसीजन मेकिंग अच्छे करी है आपने, तब आप अथॉरिटी वहाँ पे ला सकते हो। लेकिन आप ये सारी चीज़ें ना करके सिर्फ एक डिसीजन मेकिंग अच्छा करो तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि डिसीजन मेकिंग अच्छी होगी, वो डिसीजन मेकिंग भी उन्हीं के अकॉर्डिंग किए जाएंगे कि प्लानिंग हमारी कैसी है, हमारी लेबर कैसी है, उसी के अकॉर्डिंग आप डिसीजन करोगे कि लेबर अगर हमारी बहुत अच्छी है तो हम उसके अकॉर्डिंग करेंगे, अगर लेबर हमारी थोड़ी लेजी है तो हम उसके अकॉर्डिंग डिसीजन मेकिंग करेंगे। तो सारी चीज़ें हमारे डिसीजन मेकिंग पे ज़्यादा रोल प्ले करती हैं। नेक्स्ट आता है मैनेजमेंट प्रोवाइड्स। मैनेजमेंट हमें क्या प्रोवाइड करता है? न्यू आइडियाज, विजन, इमेजिनेशन या ऑल ऑफ these. तो फ्रेंड्स मैनेजमेंट हमें सभी चीज़ें प्रोवाइड करता है, तो इसका ऑप्शन डी हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि मैनेजमेंट के थ्रू न्यू आइडियाज़ भी निकल कर आते हैं, जो कि अब हमने बात की थी कि मैनेजमेंट आर्ट है तो उसमें आर्ट के अंदर न्यू आइडियाज़ आएंगे, विजन आएंगे, इमेजिनेशन आएगी, ये सारे आर्ट के पॉइंट हैं कि मैनेजमेंट एक आर्ट है, तो इसके अंदर ये सारी चीज़ें आएंगी। तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following statement is और आर करेक्ट। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Management can not generate a favourable working environment. Man, जो मैनेजमेंट है वो फेवरेबल वर्किंग एनवायरनमेंट जनरेट नहीं कर सकता। बी है an ideal management takes the right decision on all matters at the right time, यानी कि जो आइडियल मैनेजमेंट है वो हमारा राइट डिसीजन ले सकता है सभी मैटर्स पे राइट टाइम में। या फिर management activities need not to be result oriented, यानी कि मैनेजमेंट एक्टिविटीज़ हैं उसको जरूरत नहीं होती रिजल्ट ओरिएंटेड होने की, या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे सही स्टेटमेंट की बात करें तो इसमें जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, एक आइडियल मैनेजमेंट हमारा राइट टाइम पर राइट डिसीजन लेता है।
और ये यहाँ पर बात करें फेवरेबल कंडीशन की, ये ऑप्शन हमारा गलत है क्योंकि मैनेजमेंट के अंदर फेवरेबल वर्किंग एनवायरनमेंट ही जनरेट किया जाता है, उसी के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें मैनेज की जाती हैं और ये रिजल्ट ओरिएंटेड भी होता है, तो ये ऑप्शन भी गलत है। तो ये हमारा राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मैनेजमेंट इंक्लूड्स, मैनेजमेंट के अंदर क्या चीज़ इंक्लूड की गई है? प्रोडक्शन, मार्केटिंग, ऑडिटिंग या फिर कोऑर्डिनेशन। तो फ्रेंड्स हमने बात की थी मैनेजमेंट के अंदर पोस्ट को आपको इंक्लूड किया जाता है, तो जिसमें यहाँ पे कोऑर्डिनेशन हमारा करेक्ट होता है, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन जो है वो मैनेजमेंट के अंदर इंक्लूड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, according to James Lundy three types of management are. James Lundy हैं, उन्होंने थ्री टाइप्स दिए हैं मैनेजमेंट के, वो कौन कौन से हैं? Planning, implementation, control, planning, organisation and coordination, planning, resource mobilisation and education, planning, implementation and orientation. तो फ्रेंड जो हमें बताना है जेम्स लुंडी के अकॉर्डिंग जो थ्री टाइप्स के मैनेजमेंट है वो कौन से हैं। तो फ्रेंड जेम्स लुंडी ने जो थ्री टाइप्स के मैनेजमेंट दिए हैं वो हैं प्लानिंग, इंप्लीमेंटेशन एंड कंट्रोल। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is are not correctly matched. अब हमें बताना है कि जो स्टेटमेंट है और जो पर्सन के नाम है वो उसमें से कौन सा हमारा इनकरेक्ट है। Management is the art and science of decision making and leadership, ये स्टेटमेंट दिया है डोनाल्ड जे क्लफ ने, ये हमें बताना है सही है या नहीं। सेकंड है option management is the art of directing and inspiring people, George R Terry. Management is the function of executive leadership anywhere, Ralph C Davis. तो फ्रेंड्स हमें इसमें बताना है, तो इसका जो आंसर होगा हमारा वो होगा ऑप्शन वन। ये जो स्टेटमेंट है ये डोनाल्ड जी क्लफ ने नहीं दिया है, जबकि मैनेजमेंट ये सेकंड ऑप्शन ये जॉर्ज आर टेरी ने ही दिया है और ये थर्ड ऑप्शन जो है ये राल्फ सी डेविस ने ही दिया है। तो यहाँ पे जो इनकरेक्ट है वो है ऑप्शन ए, ये स्टेटमेंट डोनाल्ड ने नहीं दिया है। नेक्स्ट आते हैं techniques of management is applicable in, जो मैनेजमेंट की टेक्निक्स हैं उसमें क्या चीज़ों को एप्लीकेबल किया गया है, बिजनेस, एजुकेशन, सोशल या ऑल ऑफ these. तो बताइए फ्रेंड्स जो मैनेजमेंट की जो टेक्निक्स हैं वो अप्लाई कहाँ कहाँ होती हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, मैनेजमेंट की टेक्निक्स को हम बिजनेस में भी यूज़ करते हैं, एजुकेशन में और सोशल में भी यूज़ करते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स मैनेजमेंट एक ऐसी चीज़ है वो हम डेली यूज़ में भी करते हैं, जैसे कि हम मैनेज करते हैं कि अभी हम ये पढ़ेंगे, उसके बाद हमें प्रैक्टिस सेट करने हैं, उसके बाद हमें अपने डेली टेन मिनट्स का या फाइव मिनट्स का हमें क्विक रिवीजन भी करना है। तो ये क्या है, हम मैनेज कर रहे हैं चीज़। तो एक मैनेजमेंट की जो टेक्निक्स हैं ये हम डेली लाइफ में या फिर हर डिपार्टमेंट में हर जगह यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट है dash can remove all the problems and can run the business on the right track, यानी कि इसमें हमें फिल करना है कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो रिमूव कर देती है हमारी सभी प्रॉब्लम को और जो बिजनेस को राइट ट्रैक पे ले जाती है। स्टाफिंग, मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन या फिर कोऑर्डिनेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम यहाँ पे बात करें कि ऐसी कौन सी चीज़ें जो हमें ले जाती है तो वो है हमारी मैनेजमेंट। मैनेजमेंट अगर अच्छा होता है तो ये कहा जाता है कि वो कंपनी बहुत अच्छा काम करती है, प्रोग्रेशन उसकी अच्छी होती है क्योंकि सभी चीज़ बेटर वे में हो रही हैं। राइट पर्सन वहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा, इफेक्टिव वे में सभी रिसोर्सेज यूज़ किए जाएंगे, बेस्ट यूटिलाइजेशन होगा उनका और अच्छी टेक्निक्स यूज़ की जाएंगी, लेबर भी वहाँ पे खुश रहेगी। तो ये सारी चीज़ें अच्छी होंगी तो कंपनी अपने आप ग्रोथ करेगी। तो अगर राइट ट्रैक पे किसी चीज़, अ, बिजनेस को ले जाना है, प्रॉब्लम सारी रिमूव करनी है, तो वहाँ पे हमें क्या करना होगा, मैनेजमेंट अपना अच्छा करना होगा। Which type of leader use the style with skilled workers where a great deal of control is needed? यानी कि ऐसा कौन सा लीडर है जो कि अपनी स्टाइल को यूज करेगा स्किल्ड वर्कर के साथ जहां पर ग्रेट डील ऑफ कंट्रोल की जरूरत होगी, यानी कि ज्यादा डील कंट्रोलिंग की जरूरत होगी। उसको सिचुएशनल लीडर बोलेंगे, ट्रांजैक्शनल लीडर बोलेंगे, ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर बोलेंगे या डेमोक्रेटिक लीडर बोलेंगे। तो फ्रेंड्स अगर ऐसा पर्सन है जो कि स्किल्ड वर्कर के साथ काम कर रहा है और ज़्यादा कंट्रोल की जरूरत है तो वो वहाँ पर जो लीडर यूज़ किया जाएगा वो होगा हमारा ट्रांजैक्शनल लीडर। ट्रांजैक्शनल लीडर क्या करेगा, उनके अकॉर्डिंग वो, अ, अपने स्किल को यूज़ करेगा और जो भी अकॉर्डिंग होगा पर्सन के वहाँ पर वो काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। An autocratic leadership style exerts control over the employee, यानी कि जो एक ऑटोक्रेटिक लीडर होता है वो ज़्यादा कंट्रोल करता है एम्प्लॉय के ऊपर, पार्शियल करता है, नहीं करता है, पूरा करता है या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स वो अपने जो कंट्रोलिंग जो होती है उसकी वो पूरी तरह होती है ऑटोक्रेटिक की, क्योंकि वो तानाशाह की तरह काम करता है। तानाशाह क्या होते हैं, उनको जब जो काम करवाना है वो वही काम करवाएंगे और किसी भी, अ, वे में करवाएंगे, चाहे वो उसमें उनके एम्प्लॉय को कोई, उम, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो रही है तब भी वो, वो काम करवाएंगे। तो यहाँ पे क्या है कि उसका कंप्लीट कंट्रोल होता है। नेक्स्ट है management established as a sound organisation by, जो मैनेजमेंट है वो स्टैब्लिश करती है एक साउंड ऑर्गेनाइजेशन किसके through, dividing the work in departments, यानी कि डिपार्टमेंट में, अ, काम को डिवाइड करके, या फिर dividing the function among the managers, यानी कि जो मैनेजर्स हैं उनके, अ, बीच काम को बांटकर, या फिर allocating the work to employees only, काम को सिर्फ एम्प्लॉयज को बांट देंगे, या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स किसी भी इस्टेब्लिश, अ, अ, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर मैनेजमेंट इस्टेब्लिश करता है कोई साउंड ऑर्गेनाइजेशन को, तो वो साउंड ऑर्गेनाइजेशन तभी, अ, काम कर सकती है जब आप फंक्शंस, जो भी फंक्शंस है वो सारे ऑर्गेनाइजेशन में, अ, वो सॉरी मैनेजर्स में बांट दिए जाएं, क्योंकि डिफरेंट मैनेजर्स होते हैं, जैसे कि प्रोडक्शन का मैनेजमेंट मैनेजर है, सेल्स डिपार्टमेंट का है, कैश डिपार्टमेंट का है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का है। तो अगर सभी लोग अपना अपना काम करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, कंपनी को ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी और वहाँ पे साउंड ऑर्गेनाइजेशन वो बन जाएगी। नेक्स्ट आते हैं, according to Macy and Douglas, management is the process by which dash group direct action of others towards common goals. यानी कि फ्रेंड्स हमें बताना है कि मैसी और डॉगल्स ने कहा है कि मैनेजमेंट एक प्रोसेस है जिसके थ्रू जो ग्रुप्स होते हैं वो डायरेक्ट एक्शन करते हैं दूसरे के द्वारा कॉमन गोल के लिए। तो ऑप्शंस हैं, कोऑपरेटिव कहलाती है, स्मॉल कहलाती है, लार्ज कहलाती है, वो सोशल कहलाती है। तो फ्रेंड्स ऐसी जो ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो सोशल ऑर्गेनाइजेशन कहलाते हैं, वो कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन कहलाते हैं, क्योंकि कोऑपरेटिव के अंदर क्या होता है कि वो सभी लोग साथ में मिलकर काम करते हैं कॉमन गोल के लिए। नेक्स्ट आता है management is essential for, management essential है एंटरप्राइज ओनली, केवल एंटरप्राइज के लिए, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने के लिए, the prosperity of the society सिर्फ सोसाइटी की प्रॉस्पेरिटी के लिए, या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि हमारा मैनेजमेंट एसेंशियल है तो यहाँ पर जो बात की जाएगी वो होगी हमारे डी, सिर्फ, अ, सोसाइटी की प्रॉस्पेरिटी के लिए। अगर हम यहाँ एंटरप्राइज की बात करेंगे तो भी हमारा गलत है, सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन की बात करेंगे वो भी गलत है। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे सोसाइटी को लेके चल रहे हैं तो ओवरऑल, अ, सोसाइटी की प्रॉस्पेरिटी कैसे होगी, अ, एंटरप्राइज भी अच्छा जाएगा, प्रॉफिट में मैक्सिमाइजेशन होगा, सर्विस भी अच्छी जाएंगी कस्टमर के बीच में। तो यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है general manager is in, general manager क्या है, टॉप लेवल मैनेजमेंट है, मिडिल लेवल मैनेजमेंट है, लोअर लेवल मैनेजमेंट है, या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स जनरल मैनेजर की बात करें तो ये कंसिडर किया जाता है हमारा टॉप मैनेजमेंट में, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, lack of proper management results in, यानी कि जो प्रॉपर मैनेजमेंट में अगर किसी भी तरह की कमी होती होती है उससे क्या होता है, failure of company, company fail हो जाती है, wastage of time money and effort, ये हमारे सब वेस्ट हो जाते हैं, बोथ ए एंड बी या फिर नाइदर ए नॉर बी। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें प्रॉपर मैनेजमेंट की कि हमारा अगर प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं होगा तो क्या होगा, तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर हम बात करें ऑप्शंस की तो यहाँ पे ऑप्शंस हमें बोथ ए एंड बी दे रखे हैं, तो ये दोनों ही करेक्ट हैं, क्योंकि फ्रेंड्स हमें नहीं पता, हो सकता है प्रॉपर मैनेजमेंट की वजह से कंपनी फेल भी हो जाए, ठीक है, और हो सकता है ये तो कंप्लीट होना ही होना है, वेस्ट तो हो गई हमारा टाइम भी, मनी भी एंड एफर्ट भी, लेकिन कंपनी फेल भी हो सकती है, ठीक है, प्रॉपर मैनेजमेंट ना हुआ तो अगर लॉन्ग रन में, लेकिन यहाँ पे बताया नहीं है कि ये प्रॉपर मैनेजमेंट जो है लॉन्ग टर्म है कि ये शॉर्ट टर्म है, तो यहाँ पे ऑप्शन हम बोथ ए एंड बी मानेंगे।
नेक्स्ट है which of the following statement is are true, यानी कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। Management is science but not art, management overcome competition, management provides rigidity to human efforts, या फिर नन ऑफ दीज। फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन वन गलत है क्योंकि ये बात कर रहा है साइंस की कि साइंस होती है लेकिन आर्ट नहीं होती, ये गलत है। थर्ड बता रहा है कि रिजिडिटी होती है ह्यूमन एफर्ट्स को लेके, ये भी गलत है। ये यहाँ पे ऑप्शन टू सही है क्योंकि मैनेजमेंट हमारे जो कॉम्पिटिशन होता है उसको ओवरकम करता है, क्योंकि यहाँ पे अच्छी planning, organising, staffing, directing, controlling, coordination, reporting, ये सब अच्छा अच्छा किया जा रहा है तो अपने आप कॉम्पिटिशन कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है to prepare plan regarding the work is perform by, यानी कि जो प्रिपेयर किए गए हैं प्लान किसी काम के रिगार्डिंग वो किसके द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं, लोअर लेवल मैनेजमेंट के द्वारा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा, मिडिल लेवल मैनेजमेंट के द्वारा, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे किसी भी प्लान को परफॉर्म करने की बात करें तो वो किए जाते हैं लोअर लेवल मैनेजमेंट के द्वारा। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, which of the following statement are correct. अब हम बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। Management is doing function, management काम करता है। Management is important only at lower level, management सिर्फ लोअर लेवल पे इंपॉर्टेंट है। In management decision making is influenced by the force of public opinion, government policies, social and religious customs. Management is related with the owners. तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें सेकंड ऑप्शन की कि लोअर लेवल के लिए होता है केवल, ये गलत है। और ये इन्फ्लुएंस होता है पब्लिक ओपिनियन किसी गवर्नमेंट के से, तो ये भी गलत है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे ये रिलीजियस कस्टम की भी बात करें तो ये सारी चीज़ें ही गलत हैं। और यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये सिर्फ मैनेजमेंट के साथ होता है, वो ऑनर्स के साथ होता है, ये भी गलत है। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ए, ये मैनेजमेंट होता है वो डूइंग फंक्शंस होता है, यानी कि काम करवाता है। नेक्स्ट है the cycle of management continues to operate so long as, यानी कि जो मैनेजमेंट का जो साइकिल है वो कंटिन्यू ऑपरेट करता है सो लॉन्ग एज किसके लिए, this there is profit earn by an enterprises, जो प्रॉफिट अर्न करने के लिए एंटरप्राइज के द्वारा, देयर इज एन ऑर्गेनाइजेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन है, there is an complete of group goals, completion कोई भी ग्रुप गोल है उसको कंप्लीशन के लिए, या फिर there is an existence of partnership, partnership की एग्जिस्टेंस के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो किसी भी मैनेजमेंट का जो साइकिल जो कंटिन्यू होता है वो एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू होता है, क्योंकि फ्रेंड्स एक ऑर्गेनाइजेशन है वो डेली वो कंटिन्यू चलती है, और ये कहा गया है कि ऑर्गेनाइजेशन कंटिन्यू चलती है तो उसमें मैनेजमेंट ही कंटिन्यू चलेगा। ऐसा नहीं है कि ऑर्गेनाइजेशन कंटिन्यू चल रही है लेकिन आपने मैनेजमेंट क्या किया, एक साल किया, दो साल किया, उसके बाद बंद कर दिया। आपकी मैनेजमेंट प्रोसेसिंग जो भी है, भी है वो भी आपकी कंटिन्यूस चलेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है management leads an enterprise towards growth and prosperity, यानी कि जो मैनेजमेंट है वो लीड्स करती है किसी भी एंटरप्राइज को ग्रोथ एंड प्रॉस्पेरिटी के लिए, प्रॉपर डायरेक्शन से, प्लानिंग से, ऑर्गेनाइजिंग से या फिर ऑल ऑफ these से। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है डी, प्रॉपर प्लानिंग होगी तब भी वो ग्रोथ एंड प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाएगी, प्लानिंग होगी तब भी और ऑर्गेनाइजिंग अच्छी होगी तब भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है main functions of management include, यानी कि जो मेन फंक्शन है मैनेजमेंट का उसमें क्या क्या इंक्लूड किया गया है, directing, innovation, communication, decision making. तो फ्रेंड्स मैनेजमेंट के मेन फंक्शन में यहाँ पर अगर हम बात करें कि क्या क्या इंक्लूड किया गया है, तो फ्रेंड्स मेन फंक्शन में आता है यहाँ पे डायरेक्टिंग, जो कि हमने पोस्ट कॉर्प की बात की थी, ये सारी चीजें इसकी सेकेंडरी फंक्शन में है। मेन फंक्शन में आता है हमारा डायरेक्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है management is actively connected with, यानी कि जो मैनेजमेंट है वो एक्टिवली किससे कनेक्टेड होता है, मैनेजर से, डिसीजन मेकिंग से, ऑपरेशन से या फिर नन ऑफ these से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक्टिवली कनेक्टेड होता है ये ऑपरेशन से, क्योंकि मैनेजमेंट के अंदर काम करवाया जाता है, ऑपरेशन होता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the leader that require a strong vision are called, यानी कि ऐसा लीडर जिसके पास स्ट्रॉन्ग विजन होता है, जरूरत होती है, वो क्या कहलाता है, situational leader, transactional leader, transformational leader या फिर नन ऑफ the above. तो फ्रेंड्स ऐसा लीडर जिसके लिए एक स्ट्रॉन्ग विजन की जरूरत होती है वो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर कहलाता है, क्योंकि उसको सिचुएशन के अकॉर्डिंग सारी चीजें चेंज करनी पड़ती है, ट्रांसफॉर्म होना होता है। तो एक स्ट्रॉन्ग विजन होना चाहिए कि एकदम कोई भी प्रॉब्लम आए और उसके अकॉर्डिंग खुद को ट्रांसफॉर्म कर लिया उसने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है decision which can be changed और टोटली रिवोक्ड आर कॉल्ड, ऐसे डिसीजन जो कि चेंज कर दिए जाएं, चेंज कर सकते हैं या फिर टोटली हम उसको रिवोक करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, irreversible, trial and error, experimental या फिर रिवर्सिबल। तो फ्रेंड्स नाम से ही यहाँ पे समझ में आ रहा है रिवर्सिबल यानी कि रिवर्स करना, किसी भी चीज को चेंज करना या फिर उसको रिवोक करना। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट है हमारा। नेक्स्ट है एसेंस ऑफ मैनेजमेंट इज, यानी कि जो मैनेजमेंट का एसेंस है वो क्या है। ऑप्शंस हैं कोऑर्डिनेशन, डायरेक्शन, कम्युनिकेशन, ऑर्गेनाइजेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम एसेंस की बात करें तो मैनेजमेंट का जो एसेंस है वो है कोऑर्डिनेशन। सेम वही है फ्रेंड्स, पोस्ट कॉप से रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस आते हैं तो आपको पोस्ट कॉप हमेशा याद रखना है। नेक्स्ट है the main advantage of functional organisation is, यानी कि जो फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन है उसका मेन एडवांटेज क्या है, सिंप्लिसिटी, स्पेशलाइजेशन, एक्सपीरियंस या अथॉरिटीज। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। जो फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन का मेन एडवांटेज होता है वो ये होता है क्योंकि फंक्शन के अकॉर्डिंग काम करता है, यानी इसके अंदर स्पेशलाइजेशन आ जाता है। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है which of the following is the most democratic form of organisation, यानी कि इसमें से हमारा most democratic form of organisation क्या है, लाइन है, लाइन एंड स्टाफ है, फंक्शनल है या फिर कमेटी है। तो फ्रेंड डेमोक्रेटिक की बात करें सबसे ज़्यादा तो यहाँ पे जो हमारा राइट ऑप्शन है वो है option B, line and staff हमारा सबसे ज़्यादा डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है plan made in the light of competitors plan is known as, यानी कि फ्रेंड्स ऐसा प्लान जो कि कॉम्पिटिटर्स के प्लान से बनता है वो क्या कहलाता है? पॉलिसी, प्रोसीजर, स्ट्रेटजी या फिर अंडरकवर प्लान। तो फ्रेंड्स ऐसे प्लान हमारी स्ट्रेटजी कहलाते हैं। हमने अपने कॉम्पिटिटर्स का प्लान देखा और उसके अकॉर्डिंग हमने अपना प्लान बना लिया, यानी कि अपनी स्ट्रेटजी बना ली, तो यहाँ पे स्ट्रेटजी वर्ड आएगा। नेक्स्ट है आप प्रपोज्ड ऑर्गेनाइजेशनल चेंज में क्रिएट, यानी कि जो प्रपोज्ड ऑर्गेनाइजेशनल है वो क्या ऑर्गेनाइजेशनल चेंज है वो क्या क्रिएट करता है? इमोशनल टर्मोइल या एंड टेंशन, या फिर प्रॉब्लम ऑफ सोशल डिस्प्लेसमेंट, या फिर फियर ऑफ अननोन, या ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें एक प्रपोज्ड ऑर्गेनाइजेशनल चेंज की, वो क्या क्रिएट करती है, तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा हमारा ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि अगर कोई प्रपोज्ड ऑर्गेनाइजेशनल चेंज होगा तो वो इमोशनल टर्मोइल एंड टेंशन भी क्रिएट करेगा, प्रॉब्लम भी आएगी डिस्प्लेसमेंट की, और fear of unknown, unknown fear of known की, नोन की भी फियर आएगा यहाँ पे कि हम ये सारी प्रॉब्लम्स को जानते हैं तब भी हम ये रिस्क सारी उठा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a part of strategic planning, यानी कि इसमें से कौन सा स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का पार्ट नहीं है? Purpose and mission, objectives, choice of business या फिर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं स्ट्रेटेजिक प्लानिंग की, तो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के अंदर जो इसका पार्ट है वो है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसका पार्ट नहीं है। स्ट्रेटेजिक में purpose, mission, objective and choice of business की बात की जाती है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की वहाँ कोई बात नहीं की जाती है। नेक्स्ट है discipline of management is based on, जो डिसिप्लिन है मैनेजमेंट का वो किस पे बेस्ड होता है? साइंटिफिक अप्रोच पे, adheres to a code of ethics पे, बोथ ए एंड बी या फिर नन ऑफ दीज पे। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पर कि जो हमारा डिसिप्लिन है वो हमारा किस पे बेस्ड है, तो फ्रेंड्स हमारा जो डिसिप्लिन होता है वो हमारा बेस्ड होता है both A and B, code of ethics पे भी और साइंटिफिक अप्रोच पे भी ये हमारा बेस्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, When we do not get the desired result we say it is the result of, यानी कि जब हमें डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलता तो हम वो किसका रिजल्ट बोलते हैं? पुअर मैनेजमेंट का, अनस्किल्ड मैनेजर का, अनफेवरेबल वर्किंग कंडीशंस का या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स अगर किसी भी तरह की कोई भी हमें डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलता है तो हम बोलते हैं कि वहाँ पे पुअर मैनेजमेंट था, ठीक है, यानी कि मैनेजमेंट हमारा सही नहीं था, इस वजह से हमें डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिले। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है to motivate employees to achieve higher productivity is the function of, यानी कि किसी एम्प्लॉयज को मोटिवेट करने के लिए हायर प्रोडक्टिविटी अचीव करने के ये किस किस के फंक्शन है? मिडिल लेवल मैनेजमेंट करेगा ये काम, लोअर लेवल मैनेजमेंट का है, टॉप लेवल मैनेजमेंट का या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स अगर किसी भी पर्सन को मोटिवेट करना है किसी हायर प्रोडक्टिविटी को अचीव करने के लिए तो ये काम होता है मिडिल लेवल मैनेजमेंट का, क्योंकि वही एग्जीक्यूट करवाता है काम, वही मोटिवेट करेगा एम्प्लॉय को।
नेक्स्ट है George R Terry specified the functions of, यानी कि जॉर्ज आर टेरी ने कौन से फंक्शन स्पेसिफाई किए हैं? एक्चुएटिंग, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग या ऑल ऑफ दीज। तो फ्रेंड जॉर्ज आर टेरी की बात करें तो उन्होंने ये सारे फंक्शंस को डिफाइन किया है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है superintendent, supervisor and foreman are, यानी कि ये पर्सन कौन होते हैं? टॉप लेवल होते हैं, मिडिल लेवल के होते हैं, लोअर लेवल के या फिर नन ऑफ द अबव के। तो फ्रेंड्स ये पर्सन जो होते हैं वो होते हैं लोअर लेवल के, क्योंकि ये लोअर लेवल, लोअर डिपार्टमेंट में काम करते हैं, लोअर लेवल पे काम करते हैं ये सारे पर्सन्स। नेक्स्ट है who is the father of administrative management, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट जो होता है उसके फादर कौन है? Elton Mayo, F W Taylor, Max Weber या फिर हेनरी फ्योल। तो फ्रेंड्स एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट के फाउंडर भी कहे जाते हैं हेनरी फ्योल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, span of management refers to, यानी कि जो हमारा स्पैन ऑफ मैनेजमेंट है वो हमें क्या बताता है? नंबर ऑफ मैनेजर्स बताता है, length of term for which a manager is appointed, यानी कि ये लेंथ बताता है जिसके लिए पर्सन अपॉइंट किए गए हैं, या फिर number of subordinates under superior, यानी कि वो सबॉर्डिनेट्स बताता है जो कि सुपीरियर के अंडर हैं, या फिर number of members in the top management, यानी कि टॉप मैनेजमेंट में नंबर ऑफ मेंबर्स बताता है। तो फ्रेंड्स स्पैन ऑफ मैनेजमेंट हमें बताता है number of subordinates under the superior, यानी कि एक सुपीरियर के अंडर कितने सबॉर्डिनेट्स हैं उनकी नंबर बताता है ये हमें। तो ऑप्शन सी है यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, harmony of objective is a principle of. Harmony of objective हमारा प्रिंसिपल है, किस चीज का प्रिंसिपल है? डायरेक्टिंग का, प्लानिंग का, कंट्रोलिंग का या ऑर्गेनाइजिंग का। तो फ्रेंड्स हार्मनी ऑफ ऑब्जेक्टिव हमारा प्रिंसिपल बताया जाता है डायरेक्टिंग का, डायरेक्टिंग के अंदर आता है हार्मनी ऑफ ऑब्जेक्टिव। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज की वीडियो। आई होप आपको आज के क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। इन दोनों वीडियो में हमने आपके मैनेजमेंट के सभी क्वेश्चंस को कवर किया है, तो इससे बाहर आपके एग्जाम्स में और कोई क्वेश्चंस नहीं आएंगे, आप इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द उसको पूरा करने की। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।